अगर India के security laws की बात करें तो वो दो या तीन लॉज में सीमित नहीं है। एक सीरीज ऑफ लॉज लाए गए थे जिनका मेन ऑब्जेक्टिव था National Security और नेशनल इंटरेस्ट को सेफगार्ड करना। पर मेजॉरिटी ऑफ ये जो लॉज है इनमें बहुत ज़्यादा अनरेगुलेटेड, अनचेक्ड पावर्स दी गई है, जिस कारण सिटीजन्स के राइट्स नेगेटिवली इफेक्ट होते हैं। देखिए, इस वीडियो का मकसद ये डिबेट करना नहीं है कि क्या India में security laws होने चाहिए या नहीं, नहीं, क्योंकि ये बात तो बहुत क्लियर है कि किसी भी कंट्री के लिए उसकी Security या पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए इन लॉज को एक्सेप्शनल लॉज या नेसेसरी ईविल भी कहते हैं। और आज की इस वीडियो में हम India के security laws के बारे में जानेंगे। ये जानेंगे कि इन लॉज को क्या प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए लाया गया था, इनका ऑब्जेक्टिव क्या था और करंटली इन लॉज की क्या पोजीशन है। तो आज़ादी के तुरंत बाद अपने सिटीजन्स के राइट्स को सिक्योर और प्रोटेक्ट करने के लिए हम कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट कर रहे थे, पर तभी हम एक ऐसा पैरेलल और पावरफुल लॉ बना रहे थे जो लोगों के राइट्स को खत्म करता था। मैं बात कर रही हूँ Preventive Detention Act of 1950 की। देखिए, आज़ादी से पहले India में अपना स्ट्रॉन्ग कंट्रोल इस्टेब्लिश करने के लिए ब्रिटिशर्स प्रिवेंटिव डिटेंशन के मेजर्स को यूज करते थे। आज़ादी मिलने के बाद India बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस कर रही थी, जैसे पार्टीशन के कारण large scale communal violence, displacement था और इंटरनल डिस्टर्बेंस भी था। तो India की टेरिटरी, उसकी कॉन्स्टिट्यूशन और India के लोगों के राइट्स को सिक्योर करने के लिए Preventive Detention Laws बनाए गए। Parliament में प्रिवेंटिव डिटेंशन का बिल इंट्रोड्यूस कर रहे थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, और उन्होंने कहा कि इस बिल को लाने की सोच में वो कई रातों तक सोए नहीं थे। और ऐसे आया Preventive Detention Act 1950, जो चला 1969 तक। तो Preventive Detention Act एक ऐसा लॉ था जो गवर्नमेंट को ऑथोराइज करता था कि वो बिना किसी चार्ज के इंडिविजुअल्स को डिटेन कर सके एक साल तक के लिए। देखिए, प्रिवेंटिव डिटेंशन ये जो एक्ट है इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि पार्टीशन के वजह से जो वॉयलेंस हो रहा है, जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, उसे संभालना। अब इस लॉ की एक अच्छी बात ये थी कि ये एक टेम्पररी लॉ था। अब टेम्पररी लॉ क्या होते हैं? जिनमें सनसेट क्लॉज प्रेजेंट हो। देखिए, वो लॉज जो किसी एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बनाए जाते हैं उनमें होते हैं सनसेट क्लॉज, और जैसे ही वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाता है, तो ये लॉज लैप्स हो जाते हैं। तो Preventive Detention Act को लाते वक्त Parliament ने ये कहा था कि वो हर दो तीन साल में इस लॉ को रिन्यू करेंगे। तो 1950 में आया ये लॉ 1969 में एक्सपायर हो गया, लैप्स हो गया। बात करते हैं दूसरे लॉ की। तो ओल्ड प्रोडक्ट की न्यू पैकेजिंग करना कोई आज का कंसेप्ट नहीं है।
1975 की दो चीजें बहुत फेमस है, पहला नेशनल इमरजेंसी और दूसरा अपनी गवर्नमेंट की बात मनवाने के लिए लाया गया maintenance of internal security act 1971। Interestingly preventive detention act के PDA के लैप्स होने के दो साल के अंदर ही आ गया maintenance of internal security act MISA. तो PDA के मेजॉरिटी पावर्स इस एक्ट में डाल दिए गए थे। इस एक्ट का मकसद था कि इसके अंदर जो जो लोग डिटेन हो रहे हैं उन पर और रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करना। 1975 में लगी 19 महीने की इस इमरजेंसी में जाने कितने ही लोग बिना किसी ट्रायल राइट्स, सेफगार्ड्स के सलाखों के पीछे रहे। अब 1975 की नेशनल इमरजेंसी के दौरान जो भी लोग गवर्नमेंट से फेस टू फेस आ रहे थे, चाहे वो ऑपोजिशन वाले हो या सिविल सोसाइटी ग्रुप वाले, उन पर maintenance of internal security act का भरपूर मिसयूज हो रहा था। इसके बाद 1977 में नेशनल इमरजेंसी के साथ दो और चीजें खत्म हुई। पहली, जनरल इलेक्शंस में इंदिरा गांधी की सरकार और दूसरा maintenance of internal security act. पर जैसा कि लोगों ने कहा कि ये जो लॉज होते हैं ये नेसेसरी इविल होते हैं, ज़रूरी होते हैं, तो 1980 में लाया गया national security act. एक और एक्ट जो PDA के बाद और मीसा से पहले आया था और अभी तक चल रहा है वो है AFSPA, armed forces special powers act 1958। देखिए 1957-58 में नागालैंड में सेपरेटिस्ट मूवमेंट के कारण वॉयलेंस बढ़ता जा रहा था और बात स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर हो गई थी। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में बढ़ते वॉयलेंस को कम करने के लिए लाया गया आफ्सपा, जो Armed Forces को डिस्टर्ब्ड एरियाज में पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने की पावर्स देता है। तो बाकी एक्ट से compare armed forces special powers act AFSPA इतना डिफरेंट क्यों है? वो गवर्नमेंट को क्या पावर्स देता है इस रिस्पेक्ट में? देखिए, आफ्सपा का सेक्शन 3 गवर्नमेंट को ये पावर देता है कि वो देश के किसी भी एरिया को एज डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर कर सकते हैं। ऐसा करने से आफ्सपा Armed Forces को ये पावर देती है कि वो डिस्टर्ब्ड एरिया में अपनी पावर्स को यूज कर सके। एक बार फिर से समझते हैं। देखिए, आफ्सपा के थ्रू गवर्नमेंट के पास ये पावर आ जाती है कि वो किसी भी एरिया को एज डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर सकते हैं। जैसे ही कोई एरिया डिस्टर्ब्ड एरिया कहलाता है, वैसे ही Armed Forces वहां अपनी पावर्स यूज कर सकती है। पर इन सारी चीजों से फर्क क्या पड़ता है? देखिए, किसी भी एरिया में पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करना पुलिस का काम होता है, पर जैसे ही कोई एरिया डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित हो जाता है तो वहां पर पुलिस के साथ साथ आर्मी भी पैरेलली फंक्शन करने लगती है और आफ्सपा के अंदर आर्मी के पास बहुत सारे पावर्स आ जाते हैं, जैसे बिना किसी वारंट के अरेस्ट करना, सर्च करना, फायर आर्म सीज करना और भी बहुत सारी चीजें।
इनिशियली आफ्सपा को लाया गया था नागालैंड की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, पर आने वाले सालों में हमने ये देखा कि आफ्सपा को बाकी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, पंजाब में और जम्मू एंड कश्मीर में भी लगाया गया। आज के डेट में भी देश के बहुत सारे एरियाज में आफ्सपा के प्रोविजंस लगे हुए हैं। तो 1980 में लाया गया national security act of 1980, जो PDA और मीसा का रिफ्लेक्शन था। अभी कुछ दिन पहले ही अप्रैल में लॉकडाउन के वक्त इंदौर में चार लोगों पर National Security Act के प्रोविजंस लगाए गए थे, क्योंकि वो हेल्थ वर्कर्स पर पत्थरबाजी कर रहे थे। देखिए, प्रिवेंटिव डिटेंशन का मतलब क्या होता है कि किसी भी इंसान को डिटेन या कंटेन करना ताकि वो फ्यूचर में कोई क्राइम ना कर सके और फ्यूचर प्रोसिक्यूशन से बच ना सके। National Security Act सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को ये पावर देती है कि वो National Security और पब्लिक ऑर्डर के इंटरेस्ट में किसी भी इंसान को डिटेन कर सके। तो National Security Act में जो मैक्सिमम पीरियड ऑफ कंफाइनमेंट है वो है 12 महीने का। पर अगर गवर्नमेंट कोई न्यू पीस ऑफ एविडेंस, कोई फ्रेश एविडेंस रिसीव करती है तो इस पीरियड को इंक्रीज भी किया जा सकता है। National Security Act के अंदर अगर किसी भी इंसान का अरेस्ट होता है तो उसे बहुत सारे बेसिक राइट्स अवेलेबल नहीं होते, जैसे कि राइट टू बी इन्फॉर्म्ड। तो पाँच से दस दिनों तक इंसान को बिना उसके कारण ऑफ अरेस्ट बताए भी रखा जा सकता है। और दूसरा है लीगल एड का। तो इस एक्ट के अंदर अगर किसी भी इंसान का अरेस्ट होता है तो उसे किसी भी लीगल प्रैक्टिशनर की हेल्प अवेलेबल नहीं होती है। National Security Act जो अभी भी एग्जिस्टेंस में है, इसका सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म ये है कि इस एक्ट के अंदर कितने लोग अरेस्ट हुए हैं इसका कोई डाटा अवेलेबल नहीं है। Surprisingly national crime report bureau में भी इस एक्ट के अंदर कितने लोगों को अरेस्ट किया गया है इसके लिए कोई डाटा अवेलेबल नहीं है। अब हम दो और लॉज को एनालाइज करेंगे, जिसमें से पहला है TADA, terrorist and disruptive activities act of 1985, जिसे देश में बढ़ रहे सेपरेटिस्ट मूवमेंट को और स्पेशली पंजाब में बढ़ रहे टेररिस्ट एक्टिविटीज को कंट्रोल करने के लिए लाया गया था। tada के अंदर इतने पावरफुल लॉज थे जिनके बारे में देश ने ना कभी देखा ना सुना था, और ये एक्ट बहुत स्ट्रांगली क्रिमिनल प्रोसीजर कोड और कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस को ओवरराइड करता था, अपने आप को इनसे सुप्रीम कहता था। जैसे बहुत सारे न्यू क्रिमिनल ऑफेंसेस बनाए गए, पुलिस की पावर्स को बढ़ाया गया और अरेस्टेड पर्सन के राइट्स को, उनके सेफगार्ड्स को रिड्यूस किया गया। इसके साथ ही ये कहा गया कि tada के अंदर अगर कोई इंसान पुलिस के सामने कोई कन्फेशन देता है तो उस कन्फेशन को एज एविडेंस कोर्ट में एडमिसिबल माना जाएगा। इस कारण अब्यूज के और टॉर्चर के केसेस बढ़ने लगे।
इस एक्ट के पावर्स को मिसयूज करने के काफ़ी एलिगेशन सामने आने लगे, जिस कारण इस एक्ट के सनसेट क्लॉज को यूज करते हुए इसे 1995 में लैप्स कर दिया गया। 1985 से 1995 तक चले इस लॉ में, इस एक्ट में सत्तर हज़ार से ज़्यादा अरेस्ट किए गए। इसके बाद इन तीन इंपॉर्टेंट इवेंट्स को देखते हैं। 24 दिसंबर 1999 को हुआ IC 814 Kandahar hijack. सितंबर 2001 को अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर टेररिस्ट अटैक और 13 दिसंबर 2001 का इंडियन Parliament पर अटैक। इन इवेंट्स के कारण देश के anti-terror laws को स्ट्रेंथन करने की नीड फील होती है और ऐसे आया Prevention of terrorism act. तो prevention of terrorism act POTA के अंदर किसी भी सस्पेक्ट को 180 डेज के लिए, मतलब 6 महीने के लिए डिटेन किया जा सकता है। अब प्रॉब्लम ये थी कि जो भी ऑब्जेक्टिव्स TADA के थे वही सेम ऑब्जेक्टिव्स POTA के भी थे, और जो भी प्रॉब्लम्स TADA के साथ थी, जैसे पुलिस के पास एक्सेसिव पावर्स होना, अरेस्टेड पर्सन के सेफगार्ड्स कम होना, एविडेंस एडमिसिबल होना, ये सारी चीज़ें, ये सारे फीचर्स POTA में भी प्रेजेंट थे। इसके साथ ही POTA के ऊपर ये एलिगेशंस भी लग रहे थे कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज अपना वेंडेटा फुलफिल करने के लिए इसके पावर्स को मिसयूज कर रहे हैं। तो इन सारी एलिगेशंस के चलते POTA के तीन साल के सनसेट क्लॉज को यूज करते हुए 2004 में इस एक्ट को लैप्स कर दिया गया। तो वीडियो के इस पार्ट तक हमने डिस्कस कर लिए हैं ये छह National Security Laws. बचते हैं दो और लॉज, पहला नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एक्ट और दूसरा Unlawful Activity Prevention Act, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसे मैंने इस वीडियो के पार्ट टू के लिए बचा के रखा है। इस वीडियो में डिस्कस की गई सारी इंफॉर्मेशन आप मेरे Instagram पेज पर और इस डिटेल्ड Blog पर भी पढ़ सकते हैं। ये सारी जानकारी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। प्लीज़ Comment Box पे अपना feedback मुझे बताइएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। That's it for now. See you in the next class. Bye bye.